नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका India News एस्ट्रो पर और मैं हूं आपके साथ श्रुति द्विवेदी। आज के दिन का लेकर आई हूं आपके लिए भाग्यफल। चलिए जान लेते हैं क्या कह रहे हैं आपके ग्रह नक्षत्र। ये आपकी नाम राशि पर आधारित है और ये चंद्र राशि पर आधारित है। तो चलिए जान लेते हैं नाम का पहले अक्षर से जो राशि पहुंचती है उनके लिए, और जिनको अपनी चंद्र राशि पता है वो अपनी चंद्र राशि से फॉलो करें। सबसे पहले ग्रहों की चाल जान लेते हैं। सूर्य और बृहस्पति बैठे हुए हैं वृषभ राशि में, मेष राशि में बुध और शुक्र बैठे हुए हैं, वहीं कन्या राशि में बैठे हुए हैं केतु, मीन राशि में बैठे हुए हैं मंगल राहु, सिंह राशि में बैठे हुए हैं चंद्रमा और कुंभ राशि में बैठे हुए हैं शनि। ये था राशियों का हाल। चलिए जान लेते हैं अब क्या कह रहे हैं मेष राशि वालों के ग्रह नक्षत्र। आज के दिन मन जो है मेष राशि वालों बच्चों के प्रति, संतान के प्रति कुछ नया सीखना चाहते हैं उसके प्रति लगा रहेगा। और कहीं ना कहीं अभी तक आपने जो कुछ सीखा है, जो आपकी नॉलेज है, उसके बेसिस पे आपकी इनकम जनरेट होगी। अगर आप अपनी नॉलेज को, अपनी विद्या को अपने काम के प्रति लगाएं तो उसमें आपको धन लाभ भरपूर मिलेगा। फैमिली लाइफ अच्छी नज़र आ रही है। छोटी बातों को लेकर तनाव हो सकता है, पैरों से जुड़ी समस्या का ध्यान रखें। चलिए बात कर लेते हैं अब हम वृषभ राशि वालों के बारे में। आज के दिन मन में किसी तरीके का तनाव चल रहा था तो वो दूर होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं मैं कहूँगी कि घर परिवार के प्रति आपका पूरा पूरा समर्पण रहेगा। कुछ नया सीखना चाहते हैं तो टाइम बहुत अच्छा है आपके लिए। लेकिन हाँ, ये बात है कि संतान, संतान के प्रति या फैमिली मेम्बर्स को आपके द्वारा आज के दिन लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। चलिए बात कर लेते हैं अब अगली राशि। हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के बारे में। मिथुन राशि वालों, धन लाभ आपको भरपूर मिलेगा, फाइनेंशियली आपके लिए टाइम अच्छा रहेगा। लेकिन हाँ, ट्रैवल्स ट्रिप्स के आपके प्रोग्राम्स बनते हुए नज़र आ रहे हैं, जो कि कोई ख़ास तो नहीं मैं कहूँगी, लेकिन ख़राब भी नहीं मैं कहूँगी। इस समय पर बॉसेस, अधिकारी वर्ग के साथ कोई बात को लेकर टेंशन हो सकती है। ऑफिस में खासकर अगर आप टेक्नोलॉजी में काम करते हैं तो टेक्निकल प्रॉब्लम्स आप इसके दिन आप फेस कर सकते हैं, तो इस चीज़ का आपको पूरा ध्यान रखना ज़रूरी है। अब बात करते हैं कन्या, सॉरी, अब बात पैच, अब बात करते हैं कर्क राशि वालों के बारे में। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपका कई मायनों में अच्छा जाएगा। अच्छे खान पान का लुत्फ उठाएंगे। वहीं दोस्तों को लेकर कोई चिंता चल रही थी तो वो दूर होगी। अपनी कार ड्राइविंग का भर, या आप जो भी गाड़ी व्हीकल ड्राइव करते हैं उसको थोड़ा ध्यान से ड्राइव करें, कहीं चोट लगने की संभावना नज़र आती है। और वैसे आपका दिन जो है कई मामलों में अच्छा जाएगा। बात करते हैं अब हम सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, फाइनेंशियली टाइम बहुत ख़ास नहीं है। धन को लेकर कोई मेजर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इस टाइम पर सोच समझ कर करें। थोड़ा फाइनेंसेस को आपको निभा कर चलना पड़ेगा, नहीं तो प्रॉब्लम्स आपकी बढ़ेंगी। वहीं मैं कहूँगी कि कार्यक्षेत्र में आपका नाम बढ़ेगा, आपकी मेहनत जो है वो फल लाएगी और बॉसेस, अधिकारी वर्ग आपसे प्रसन्न रहेंगे। जो भी व्यक्ति आपके जीवन में डिसीजन देने की क्षमता रखता है वो आपके निर्णय से, आपके काम से प्रसन्न रहेगा।
बात करते हैं अब हम कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, मन में कई तरीके के विचार आ सकते हैं जो कि आपको परेशान कर सकते हैं। पैरों की समस्या हो, कोई रोग हो, हड्डियों से जुड़ी कोई प्रॉब्लम चल रही है तो आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है। स्ट्रेस लेवल को थोड़ा मैनेज करें, बाकी का दिन आपका अच्छा जाएगा। भाग्य इस समय पर भरपूर आपका साथ दे रहा है और फॉरेन ट्रैवल के भी आप में से कई लोगों के योग नजर आ रहे हैं। बात कर लेते हैं अब हम तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, किस तरीके से धन लाभ कमाया जाए, फाइनेंसेस को कैसे मजबूत किया जाए, पूरा ध्यान इसी पर लगा रहेगा आपका और यही आपके लिए कहीं ना कहीं एक गेन की, एक लाभ की परिस्थिति बना रहा है। वहीं पैसों को लेकर कोई दिक्कत चल रही थी तो वो दूर होती हुई नजर आ रही है और जीवन साथी के साथ आपको पूरा पूरा रोमांटिक टाइम स्पेंड करने का, एक अच्छा टाइम स्पेंड करने का मौका मिलेगा। अब बात कर लेते हैं अब हम अगली राशि वृश्चिक राशि वालों के बारे में। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपका कई मायनों में अच्छा जाएगा। वर्क को लेकर, काम को लेकर आपके पूरे पूरे मेहनत जो है वो फलीभूत होगी, आपका पूरा ध्यान रहेगा। बॉसेस, अधिकारी वर्ग, पिता, पिता तुल्य व्यक्ति का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। किस्मत आपकी आपका साथ दे रही है जो कि बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन हाँ, लग्जरी आइटम्स, कपड़े, इन सब में आपके खर्चे बढ़ रहे हैं, वहाँ आपको थोड़ा ध्यान रखना ज़रूरी है। अगली राशि हम बात करेंगे धनु राशि वालों के बारे में। धनु राशि वालों, अभी तक बहुत चीज़ों को आप संजो कर चल रहे थे, लेकिन किस्मत आपका पूरा साथ दे रही है। धर्म के प्रति, धार्मिक चीज़ों के प्रति, पूजा पाठ या जो भी स्पिरिचुअलिटी आप बोलें, उसमें आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा और कुछ नया करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए लाभकारी रहेगा। लेकिन हाँ, मैं कहूँगी दोस्तों के प्रति थोड़े से उदासीन हो सकते हैं, फ्रेंडशिप्स हों, भाई बहन हों, उनके साथ संबंध बिगड़ रहे हैं या फिर उनका रूखा स्वभाव आपको परेशान कर रहा है। बात करते हैं अब हम मकर राशि वालों के बारे में। मकर राशि वालों, आज का दिन आपका कई मायनों में बहुत अच्छा जाएगा। चलिए जान लेते हैं कैसे। सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि किस्मत आपका साथ दे रही है। वहीं विद्या से जुड़ा कुछ नया सीखना चाहते हैं, फैमिली लाइफ में कुछ प्लान कर रहे हैं तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन मानसिक चिंता सता सकती है कई बातों को लेकर। कुछ नया रिसर्च करना चाहते हैं, कई चीज़ की तह तक जाना चाहते हैं तो ये समय अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं अब अगली राशि, हम बात करेंगे कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपका ठीक ठाक जाएगा। पार्टनर के प्रति आपकी डिवोशन बढ़ी रहेगी और पार्टनर से कई प्रकार का रूखा बर्ताव ना करें, वो आपके लिए बेहतर रहेगा। फैमिली लाइफ आपकी ठीक रहेगी, बॉसेस, अधिकारी वर्ग आपसे प्रसन्न रहेंगे, मदर मदर तुल्य महिला आपके लिए बहुत लाभप्रद रहेंगे। अंतिम राशि मीन राशि, जो करती है सबसे ज़्यादा इंतजार। मीन राशि वालों, आज का दिन आपका ठीक जाएगा। चिंता आपको हो सकती है, परेशानी आपको हो सकती है हेल्थ को लेकर, और किसी प्रकार का लोन चल रहा है तो वो आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। वहाँ पर आपको सावधान रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी किस्मत आपका पूरा पूरा साथ दे रही है, भाग्योदय चल रहा है, भाग्य आपका पूरा साथ दे रहा है और हाँ, अपनी वाणी द्वारा आप धन लाभ प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, ये था आज का राशिफल। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
आप अपना और अपने परिवार वालों का खूब खूब ख्याल रखिएगा। लेती हूँ आपसे विदा। नमस्कार, आपका दिन बहुत शुभ हो।